नमस्ते, मेरा नाम डॉक्टर दिपांशु गुपता है, मैं युरोल्जिस्ट, एंडिरोल्जिस्ट एंडिनल ट्रांस्पांट सर्जन हूँ, अब हम ये जानेंगे कि किन्ली स्टोन्स में हमको सर्जडी की रिक्वार्मेंट कब है, या कब सर्जडी के लिए हमको सोचना चा अगर आपके स्टोन का साइज बड़ा है, या एक जो हम एक साइज मानते हैं 5 mm, जितना आपके स्टोन का साइज 5 mm से भड़ता चला जाएगा, तो चांसिस ये हैं कि उतनी ही जादा आपको सर्जडी की रिक्वार्मेंट हो सकती है, क्योंकि साइज जो है उसी की वज़े से किड्नी में उसकी फंक्शनिंग, उसका इंफेक्शन है किड्नी में और पेन, ये सब चीजे कई की बार साइज के डिपेंड करती है, दूसरा अगर हम देखें, तो आता है लोकेशन ओव दिस स्टोन क्या है, अगर स्टोन किड्नी में या यूरूरी ट्रैक में उस लोकेश पे है, जिसकी वज़े से हाइडोनेफ्रोसिस, जिसको हम बोलेंगे कि किड्नी से पिशाब के आने को अगर वो रोक रहा है और हाइडोनेफ्रोसिस कर रहा है, तो आपको सर्जरी की डिक्पार्मेंट हो सकती है, जैसे अगर स्टोन आपका पैल्विस किड्नी का जो एक हिस के ड्रेनेज को रोक रहा है तब हमें सर्च डी क्रिक्वार्मेंट हो सकती है अगर आपको सिव्यर पेंड है जिसकी वज़े से आप डे टू डे एक्टिविटीज नहीं कर पा रहे हैं और बैट पे ही रह रहे हैं या भूँ ज्यादा आपको पेंड किलर्स लेने पड़ रहे हैं तब आपको सर्च डी क्वार्मेंट हो सकती है अगर आपकी सिंपल एक ही किड्नी बच्ची है दूसरी किड्नी सम्हाव किसी कारणवश नहीं है या रिमूफ कर दी गई है और एक किड्नी में आपको स्टोंस बन रहे हैं तब चांसिस हो सकते हैं कि आपको सर्च डी क्र तो अगर आपकी किद्नी कि functioning deteriorate कर रही है या कम हो रही है because of the stone, because of the obstruction तब आपको surgery की requirement हो सकती है या फिर अगर kidney stones की वज़े से, urine obstruction की वज़े से आपको काफी ज़्यादा infection हो रहा है, fever आ रहा है, recurrent plus बन रही है और uninary tract infection आपको तब आपको kidney stones की surgery की requirement हो सकती है अपना किद्नी स्टोन सर्जरी अपोइंटमेंट प्रिस्टीनकेर.com पर बुक करें प्रिस्टीन केर